नवश्कार दोस्तों मैं नवीन आपका एस्टो दोस स्वाकत करता हूँ आप सभी का NBT लाइफ में दोस्तों सपने में कई तरह के अनुभव हमको होते हैं और सौपन शास्तर में हर सपने का कुछ अर्थ बताया गया है ऐसे में दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि यदि आप अपने सपने में खुद को देखते हैं तो इसका क्या अर्थ होता है यह सपना आपके जिवन में किस तरह के परिवर्तन लेकर आ सकता है दोस्तों यदि आप सपने में खुद को आत्महत्या करते देखते हैं तो यहाँ सपना बेहद शुब माना जाता है तो अपने शासर के नुसार इस सपने का अर्थ होता है कि आपकी आयू में विर्दी हो सकती है यह सपना आपकी मानसिक समस्याओं को दूर करने वाला भी माना जाता है सपने में यदि आप किसी रिष्टेदार के घर में गए हों तो यह सपना दर्शाता है कि आपके जीवन की जो परेशानिया हैं वो किसी रिष्टेदार की मदद से दूर हो सकती है आपका कोई करीबी रिष्टेदार आपका सहियोगी बन सकता है दोस्तों यदि आप सपने में खुद को नहाते देखते हैं तो इसे भी शुब सपना माना जाता है खासकर यदि आप ठंडे पानी से नहा रहे हो यह सपना बेहएसकार आत्मक माना जाता है इसका अर्थ होता है कि आपको कोई खुश खबरी मिल सकती है यदि आप सपने में आसमान की ओर देख रहे हैं या तारे गिन रहे हैं तो यह भी शुब सपना कहा जाता है इसका अर्थ होता है कि जल्द ही आपको कोई अच्छा समाचार मिल सकता है वहीं नौकरी पेशा हैं या कारोबार करते हैं तो आपको मुनाफ़ा मिलने की संभावना रहती है यदि आप सपने में खुद को उधार लेते हुए देखें तो आपको घबराना नहीं चाहिए दरसल यह सपना भी शुब माना जाता है इसका अर्थ होता है कि आप अपने करजों को चुका पाएंगे और किसी अंजान स्रोथ से आपको धनलाब मिल सकता है खुद को सपने में तंग हाले की स्थिती में देखना भी शुब माना जाता है यदि आप सपने में खुद को रोते हुए देखते हैं तो इसका अर्थ माना जाता है कि आपको जीवन में कोई बड़ा सम्मान मिल सकता है, आपकी परतिष्टा में विर्धी हो सकती है, यह सपना सकारात्मक्ता का संकेत माना जाता है लेकिन यदि आप सपने में रो रहे हों और साथ ही जोर-जोर से चिला रहे हों तो इस सपने को शुब नहीं माना जाता है इसका आर्थ होता है कि आप किसी मानसिक समस्या से दोचार हो सकते हैं यानि कि कोई मानसिक समस्या आपको हो सकती है इसके अलावा यदि आपको सपने में ठोकर लगती है या आप गिरते हैं तो यहाँ सपना भी शुब होता है इससे पता चलता है कि आपके जीवन में जो रुकावटें आ रही हैं वो दूर हो सकती है यदि आप सपने में खुद को सीडियां चड़ते देखते हैं या किसी पेड़ पर चड़ते देखते हैं तो इसे भी शुब संकीत माना जाता है इस सपने का आर्थ होता है कि आपके जीवन की आर्थिक परेशानियां दूर होंगी, करियर का ग्राफ उपर की तरब बढ़ेगा और जीवन की विविन्ने छेत्रों में आपको लाब मिल सकता है यदि आप सपने में खुद को पूजा करते देखें तो इसका आर्थ होता है कि आपके जीवन की समस्याएं दूर होंगी और परभुकृपा आपको प्राप्त होगी इसके साथ ही आध्यात्मिक विश्यों में भी आपकी रुची जाक सकती है और आध्यात्मिक पत पर आप अग्रिसर हो सकते हैं तो दोस्तों अमीद करता हूँ कि आपको हमारे द्वारा दी गई है जानकारी पसंदाई होगी ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब जुरूर करें और देखते रहें NBT Life नमस्क्राइब